हेलो दोस्तों, Shiv Shankar Chef channel में आपका फिर से स्वागत है। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट अकबरी पनीर मसाला। हाँ फ्रेंड, Akbari paneer masala आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान तरीका से घर पे Shiv Shankar Chef channel के माध्यम से रेसिपी देख के। आप लोग ज़रूर बनाइएगा और घर पे बना के खाना नहीं भूलिएगा और Shiv Shankar Chef का कमेंट करना भी नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को लेट नहीं करते हुए फटाफट हम आज हम क्या-क्या यूज करने वाले हैं। सबसे पहले हमने बाउल में मीजर ले लिए हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं आपके सामने बहुत ही कम समय में बनाएंगे Akbari paneer masala, जिसके लिए एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में हमने वन टेबल स्पून इसमें रिफाइंड ऑयल और थोड़ा सा इसमें ब्लैक मस्टर्ड सीड मतलब ब्लैक सरसों ऐड किए हैं गोटा, थोड़ा सा सौंफ ऐड कर लिए हैं और इसमें थोड़ा सा हम ऐड किए हैं करी पत्ता, है ना फ्रेंड। और ये रहा आपका सामने चॉपिंग किया हुआ मतलब छोटा छोटा सा काटा हुआ गार्लिक, और इसमें हम ऐड कर लेंगे थोड़ा सा नाम के लिए जिंजर चॉपिंग किया हुआ, और थोड़ा सा स्पाइसी के लिए हम ऐड करेंगे ग्रीन चिली। और आपको फ्रेंड ये खा के बहुत ही मज़ा आने वाला है, तो वीडियो को स्किप ना करें और अंत तक देखें क्या बना रहे हैं शेफ मतलब Shiv Shankar Chef. तो इसको थोड़ा सा फ्राइड होने दें और उसका बाद आप ऐड करें कैप्सिकम मतलब ग्रीन कैप्सिकम। अगर आपका घर पे है तो ऐड करें, नहीं भी देने से हो जाता है। और उसमें हमने ऐड किया थोड़ा सा येलो और रेड कैप्सिकम। तो आप लोग भी अगर होटल्स या रेस्टोरेंट के किचन में बनाते हैं तो प्लीज़ इसको ऐड कर लें, तो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप घर पे बना रहे हैं तो आपका पास ये रेड येलो कैप्सिकम हो सकता है अवेलेबल नहीं हो, नहीं भी ऐड करने से हो जाता है। इसमें हमने थोड़ा सा ऐड किए हैं वाइट सॉल्ट मतलब नमक स्वाद अनुसार। आप लोग सब नमक थोड़ा सा पहले ऐड कर लें, जो वेजिटेबल को पकने में बहुत ही कम समय लगता है। और इसमें हमने ऐड किया हूँ थोड़ा सा चॉपिंग मसाला, प्याज का जो मसाला बनाते हैं चॉप किया हुआ, उसको हम ऐड कर लें। इसको हम थोड़ा सा फ्राइड होने देते हैं और इसका बाद हम ऐड करेंगे कुछ इंडियन स्पाइसेस चुटकी में, चुटकी पकड़ के मतलब एकदम एक एक चुटकी के जैसा, जैसे कि हमने कश्मीरी चिल्ली पाउडर इससे पहले थोड़ा ऐड किया हूँ, थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड किया हूँ, थोड़ा सा चुटकी में जीरा पाउडर ऐड किया हूँ, और ये रहा आपका सामने हल्दी का पाउडर एक चुटकी मतलब स्वाद अनुसार हमने ऐड किया हूँ। और इसमें अब हम ऐड करेंगे थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट। हाँ friend, black salt Indian vegetables में मतलब सब्जी में पनीर में क्यों ऐड करते हैं, क्योंकि उसमें स्पाइसेस, कच्चा स्पाइसेस या फ्राइड स्पाइसेस यूज होते हैं तो उसको पाचन शक्ति में काम आते हैं। इसमें हमने थोड़ा सा शुगर टेस्ट के लिए और इसमें हम ऐड किए थोड़ा सा Kitchen king masala. Kitchen king masala actually paneer का सब्जी और वेजिटेबल का सब्जी में डालने से उसका जो स्वाद और टेस्ट जो है ना एकदम होटल्स का जैसा आएगा। तो आप लोग ज़रूर किचन किंग मसाला खरीद के मार्केट से ले आइएगा। तो चलिए थोड़ा सा पानी डालकर हम वेजिटेबल को पका लेते हैं, मतलब पकने देते हैं कम स्टीम में। उसका बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने बॉल्स में टू टाइप्स ग्रेवी लिए थे, मतलब येलो ग्रेवी मतलब ऑनियन का ग्रेवी, और इसका साथ हम ऐड करने वाले हैं रेड ग्रेवी मतलब टमाटो ग्रेवी, जिसको हम मखनी ग्रेवी के नाम से भी जानते हैं। तो इसका अगर रेसिपी आपको चाहिए फ्रेंड तो मेरा youtube चैनल पे अवेलेबल है रेड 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 ग्रेवी का रेसिपी और येलो ग्रेवी का रेसिपी। तो चलिए अब वीडियो को लेट नहीं करते, इसमें हमने थोड़ा सा बटर ऐड कर लिया। अब इसमें हम ऐड करेंगे पनीर ग्रेट किया हुआ। इसको हमने सबसे पहले पनीर को ग्रेट करके एक बाउल में रख लिए हैं। अब इसको अच्छा तरीके से हम मिक्सिंग कर लेंगे ग्रेवी के साथ, और जब मिक्सिंग हो जाएगा तो इसका जो टेस्ट है फ्रेंड बहुत ही अच्छा लेके आता है। और आप चाहें तो इसमें हल्का सा नाम के लिए हींग का फ्लेवर यूज कर सकते हैं, लेकिन पनीर में नहीं डालने से ज़्यादा अच्छा लगता है, इसीलिए हमने नहीं डाले, ऐड कर सकते हैं इसका, क्योंकि इसका नाम ही है अकबरी पनीर मसाला। हाँ फ्रेंड, और इसमें हमने थोड़ा सा क्रीम ऐड किए हैं रिच होने के लिए। इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा रिच लेके आता है। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स मतलब काजू और किशमिश हमने इसमें ऐड कर लें, तो आप लोग भी ऐड करना नहीं भूलें। और चलिए फ्रेंड, ये देखिए बन के तैयार है। तो प्लीज़ सब्सक्राइबर और अनसब्सक्राइबर आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप अनसब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे ही अच्छा अच्छा रेसिपी आपके लिए नोटिफिकेशन मतलब बेल आइकन दबाने के बाद मिलता रहेगा। तो ये देखिए फ्रेंड, हम गेस्ट के सामने सर्विंग कैसे करते हैं, और उम्मीद करता हूँ जो आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, क्योंकि आप तवा रोटी या नान और चाहे तो आप राइस के साथ, दाल बटर फ्राई के साथ आराम से ले सकते हैं ये सब्जी को। तो ये वीडियो आपको देख के कैसा लगा और ये रेसिपी से आपने क्या सीखे, प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आज के लिए थैंक यू, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए। आज के लिए बाय बाय।